क्या पेख जांगारी नेयुक्त में आपका स्वागत है जैसा कि 25 अप्रेंट से आप लोगों को यह जानकारी दी थी कि जीरू लेवल इंगलिस की क्लास्ट रू हो नी थी तो उसी प्रॉमिस के हमसार आज से आप लोगों क्लास्ट रू हो रही है तेंस सबसे पहले तेंस आप लोगों को टेंस की जानकारी जिती जाएगा, उसके बाद अग्री पैसी नारेशन की इन डीटेल पढ़ाया जाएगा, टेंस क्या होता है, टेंस लैटिन सब्द के टेमप सद से बना है, जिसका अर्थ होता है समय, समय को ही काल कहते हैं, टेंस तीम प्रकार का होता पर्जेंट टेंस वर्तमान काल पांश टेंस भूद काल फूचर टेंस भूद काल पर्जेंट टेंस वर्तमान में जो समय चल रहा है उसे वर्तमान काल कहते हैं बीते विए समय को भूद काल कहते हैं आगे आने वाले समय को भूद काल कहते हैं फ्रेंट्स पर्जेंट टेंस के परजेंट इंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटे और future के भी चार-चार भाग होते हैं Past Indefinite Tense Past Continuous Tense Past Perfect Tense Past Perfect Continuous Tense इसी पजार future के Future Present Future Indefinite Tense Future Continuous Tense Future Perfect Tense Future Perfect Continuous Tense दोस्तों आईए हम Present Indefinite Tense देखते हैं सबसे पहले क्या होता है Present Indefinite Tense Present Indefinite Tense Present Indefinite Indefinite Tense वर्तमान अनिस्चित का दोस्तों इसमें जितने भी कारे होते हैं अनिस्चित होते हैं कोई इसका समय नहीं होता कब से शुरूर है और कब खत्म होगा इसलिए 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 वर्तमान अनिस्चित काल कहा जाता इसमें इसमें पांके अंत में ताहें तीहें तेहें ताहूं इत्याद सब्द लगे होते हैं दोस्तों, पर्जेंट इंडिमिने टेंस में है विच्वल एक्षान, है विच्वल एक्षान, उनिवर्शल टूथ, इंवर्शल टूथ और रिपिएटड आएक्षान, रिपिएटड आएक्षान को दर्शाने के लिए पर्जेंटेंस का सदेव पर्यूप करते हैं, जैसे एक्जाम्पल में देखते हैं, वे बच्चे बाजार जाते हैं, सबसे पहले आप लोगों इसका नियम बता दिया जाएं, पर्जेंट इंडेंटेंस के संटेंस में संटेंस भी चार पकार के होते हैं, पहला है एफर्मेटिव संटेंस, एफर्मेटिव संटेंस, एफर्मेटिव संटेंस, सकारात्मक वाक रूल ओफ ट्रांसलेशन अनुवाद करने करने फ्रेंट्स इसमें सब्सपल हैं सब्जेक्ट सब्जेक्ट में वर्ब में वर्ब प्लस अब्जेक्ट यह अनुवाद करने करने सब्जेक्ट में वर्ब यस या यस अब्जेक्ट थर्ड पर्शन थर्ड पर्शन के साथ में वर्ब में यस या यस लगाते हैं थर्ड पर्शन के साथ में वर्ब में यस या यस का परियोग करते हैं सेस अभी करताओं के साथ यस या यस का परियोग नहीं करते हैं एक आदर्स व्यक्ति अपने कर्तव्यों का निर्वा इमानदारी पूर्वक करता है फ्रेंट्स जैसा यह आप लोग को बताया गया था पर्जेंट इंडिवनिट टेंज के लास्ट में ता है ती है ते है ता हूं इत्याद सब्द आते हैं इसमें ता हैные है अर्थ शिंपल सेंटस आप लोग को बताया गया था सब्जेक्ट प्लस में वर्व प्लस अबजेक्ट तो सबस्पहले हम ढूरते हैं सब्जेक्ट का है ट्रांसलेशन करने से पहले एफ़रमेटिव निएटिव सेंटेंस में सबस्पहले सब्जेक्ट देखते हैं एन आईडियल व्यक्ति पर्सण आपका सब्जेक्ट एक वचन है अर्थाद मेन वर्ब में इस या इस का प्रियोग करेंगे इमानदारी पूर्वक करता है परफार्म इस लग जाएगा परफार्म से अपने करता बोक अबजेट इस टिवटी इज इमानदारी पूर्वक दोस्तों ये डवर्म है विद आनेस्ट लिखिये या आनेस्ट लिए आइडियल परफार्म इस डिवटी इज आनेस्ट ले इमानदारी पूर्वक दुधरा बाग के इसी प्रकार देख लेते हैं लिवरल नम्बर्स में वे विद्यार्थी विद्याले जाते हैं वे विद्यार्थी विद्याले जाते हैं सबसे पहले सब्जेक्ट सब्जेक्ट आप क्या है विद्यार्थी और यहां पर अप्झेफट का अप्षाओ है, इडवर्ब है और यह क्या है? मेंवर्ब है मारा, तो आईए, टांसेशन करते हैं, तोज, इस्टूडेंट्स, मेंवर्ब, मेंवर्ब ये क्या है? वेस फार्म्स, लिवरल नंबर है, इसलिए यहां पर यास यास लागाने को यास होता ने, गो, गो के साथ में साथ टूका परियोग, कमपल्स्री होता है, गो टू स्कूल, ओके, दोज स्टुडेंट्स, गो टू स्कूल, वे विद्यार्थी, विद्यार लाए जाते हैं, फ्रेंट्स, आईए बताते हैं, आप लोगों को कमप्टेट्टी एक्जाम में कैसे इंडिफिनेट से क्वेशन पूछे जाते हैं, अरविजार्थी, आप लाजेखे हैं, आप लेका, विद्यार्थी, ऑष्का टाड़्यılar जाते हैं, आप लोगो, कन दोड आए लोगोगे में टोस्क्वेशन में, कि साक्रप्टी और लिए जाते हैं, कराशन सूराज इज राजी इंडिकल राय इंद इस्ट पूर में डेली मन प्रत दिन आप लोग को बताये गये था परजेंड इंडिकल रहा है डेली सब्द क्या बता रहा है कि सूरज जो है पूर में प्रत दिन निकल रहा है निकलता है अर्थाद भी में आपका इरर है तो यहां पर हो जाएगा राय जेज एस लग जाएगा क्योंकि संसूर यह क्या एक है कि दा सन राय जेज इन दा इस्ट टेलिंग इसी परकार और भी सारे बाग कर देख लेते हैं एक दूर थी कि कर देख द्वेट कर देखा यह एक वड्चब रोण्य लिगलिगे ट्रो यह झांटरिखने Nachtлагेड डिकत्वर्ड़ डुप देख क्व एक bertam आपसर है, टेक, सिकेंड आपसर, टेक, थर्ड आपसर, इस टेकिंग, और चौथा और लास्ट आपसर है आपका, टो, गयार दो, कर दो, इस टेकिंग, फ्लेज, इस टेक्ड आपसर इस ब्रच, ब्रनबाश आपसर, खैड इस टेकिंग, ज्रेकिंग, टू, कर दो, क्यात्य बर। जटेटिव अब्ज़ेटिव के पहले प्रियोग क्या जाता है यह आपको नाउण पाइंगे इस प्लेस प्लेस कि फोर यह इसलिए यहां पर क्या होगा इस टेटिंग कट जाएगा टू पास्ट निमिट है एक सही तो है पर यह क्या प्लिग्रल नंबर में इसलिए गलत है यह आपका आप्शन क्या है सही एक क्रिकेट वर्ल्ड कप पर देख चार वर्स पे आता है कि इसी तरह और भी एक दो आपके देख लेते हैं कि दी सब्सक्राइब इसलिए आपके देख देख प्लाइब आपके देख लेख आपके देख वाव प्लाइब 10 उपलाँ को लो approach i करें transit 20 उप ठाव 2 उप आप 2 करें ईक हुआं हवाँ option है, opens, open, close, open, close, last, open, close, , इस नाइन ओकलाक, इस अप्टियु ठीक है, अपसर रिकवार देखते हैं, इस ओपनिंग, इस क्लोजेंग इस प्रजेंट सहिंग, स़िए यह कट जाएगा, इससे क्या पड़ती हो रहा है हमारा बाग क्या है रिपेटेड़ एक्षन दर्शारा है इसलिए हम किस आप्षन को देखेंगे देखें ओपें प्रजेंट इंडिगनिट है प्रत यहां पर गलती क्यों है क्योंकि यहां पर क्या प्लूरल नंबर में हमारी में वरा तीसरा कि खुलती है आप नाइन ओं कलाग नौ बज़े खुलती है एंड मने और लोजेज बंद होती है आइट प्लड़ ओं कलाग पारवजे बंद होती है इसी प्रकार और भी एक दो आप्शन देखते हैं एक जांपल देख लेते हैं फिर चलते हैं आगे भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बताते हैं रवी इस्पीड इंग्लेश इंग्लेश इंग्री आवार करा भी इस्पीड इंग्लेश इवरी आवार A, B, C, D चार आवसन देखे हैं रवी इस्पीड इंग्लेश इंग्लेश इवरी आवार परते एक घंटे परते एक घंटे रवी क्या करता हैं इंग्लेश बोलता है क्या दचारा है B, C, E, B, E, C, D पे दोलता है क्योंकि यहां पर काम दिया हे इवरी सब अग्या है हे इवरी आवार परते इंग्लेश जो थे परते एक घंटे बोलता है इसने क्यारा है 1, B, C, D एक वाक देखते हैं ग्रोशन प्रूथ का टैट्स अल्वेज लाइक मिल विल्या आल्वेज पसंद की मिल्क दूद यह पास्ट इंडिफनेट है इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा लाइक लिवरल नमबर में हैं सब्जिक्ट है हमारा तो यहाँ पे लाइक हो जाएगा विल्या सद्यो दूद पसंद करती है बिल्कुर यह सद्यों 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 को बताते हैं अवेट अवेट वेट फार इंतजार करना कम बाइक रिटर्ण वापस लोड़ना इंस्पाइट आफ इंस्पाइट आफ डिस्पाइट डिस्पाइट इसका अर्थ होता है के बावजूद आगे भी है इस्पाइट आफ डिस्पाइट के बावजूद वेट फार रिटर्ण इस्पाइट आफ डिस्पाइट कांसिस्ट आफ कम प्राइज कम प्राइज लास्ट है रन अवे फिली जी दोस्तों ये महत पूर्ट तथ हैं आपके इसी में से अध्कांसा लंगबग हर परिच्छाओं में 80% इजाम में इसी प्राइबलों को कोशन मनाता हैं डिफिनेट से अवेट वेट फारिंद जार करना कम बाइट रिटर्न वापस होना वापस लोड़ना इस्पाइट आफ डिस्पाइट के बावजूद कांसिस्ट आप कमप्राइट शमाइट होना सामिल होना रन अवे भाग जाना दूर भाग जाना फिली किसी का सेम अर्थ हो फिली दूर भाग जाना आई ये बात के मादर जिसको आप लोग को समझा देते हैं एक्जाम पर आप खूआट यह कि अईत तुर में रिस्पाभी उली की तो सब्सकंऊच्डपी आपया यह da भाग झाल जिस्पाइब कि वैने में हो पाल यह Prowski-ल यह सय कुझ कि यह तो दो सुत ल 기대 कि इस आई कंब यह में वापस आता हूं अवेट फार मी मेरा इंतजार करो कि अवेट फार के साथ फार का प्रयोग इनाउन नहीं जो कि वेट फार होता अवेट फार नहीं इसलिए आंपको क्या हो जाए को फार हट जाएगा इसका सिधा एक्जाम्पल हो जाएगा इसी परकार एक दो और एक्जाम्पल है इस रहूल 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 होटार्व बायद्शाय का सिधा लिधे पाल मी इफ राहुल रिटन्स बैक प्लीज पाल मी इरिप्या मुझे सूचित करो, मुझे बताओ यद राहुल वापस आता है तो यहां पर क्या गलती है दोस्तों रिटन्स बैक, रिटन्स के साथ बैक का पुरियोग इसलिए नहीं किया जाता उसलिए यहां बैक सब्द और रिटन्स बैक का परियोग बिए जाता है जिस सब्द में R E सब्द लगा जोलता है उसलिए बैक सब्द का परियोग इलावने है जैसे रिटन्स जिवर्ट और यह से एक दो सब्सक्राइब इसमें ध्यांस निकल गया है एक दो जामपलों देखते हैं आप फैमिली आप वामपली दूजश्ट थोस्टिवर्ट आप जामपलों खर्णी आप लगया है पादर मधर जामपलों और जामपलों खर्णी आप लेया है एक परिवार में सामीर होते हैं एक पिता मा और उनके बच्चे कांसिष्ट के साथ आपका परियोग इलाओंगा आपका परियोग में सस्त्री है यह यह ही पर हम लिख दें यह वार कि सही है क्योंकि इसके साथ आपका परियोग किया गया है यदि इसे दूसरी तरीके इस लिखा जाएं a building a building comprises of six room बात्रूम एंड आ किचेंग कर आए एक बिल्डिंग में कमप्राइजे समाहित होते हैं सिक्स रूम्स आ बात्रूम एंड एक किचेंग रसोई घर जो कि यहां पर गलती दिख रही हैं कमप्राइजेज आफ आपका प्रियोग कमप्राइज के साथ नहीं होता है इसलिए यहां पर क्या होगा आफ कट जाएगा कमप्राइजेज उनली कमप्राइजेज प्रद इसी को में यह पैसी बनाए जाए तो कमप्राइज के साथ भी आपका प्रियोग एलांग है आपका प्रियोग किया दाता है अधिक प्रियोग करें कर दो कि दूपिंटी पीजेज टिक दोस्तों पाइसी बनाएगा इस बाग का पैसी बनाएगा इसे कि रिए के साथ एत्वाके में आफ का प्रियोंगिलाउग नहीं है प्रण्तु पैशियु में आफ के ऊफ कम्पराइट के साथ कि अलाउंग है और तहा यह वाग्या है सफी बल्कुल राइट है कर देखते हैं डिबिक्टे संटर तो यह तो रहा हैय अब देखते हैं डिफ इंटेर्सी अब तो दोस्तों आपकी इंगलीज की क्लास बगस यही पर आज खतम हो जाएगी जैसे कि आपने देखा सरका भी नय नय एक्सपरियेंस है अगर कुछ आपको लग रहा है कि मदला विसुधार किया जाए तो कमेंट करिएगा और ज्यादा से ज्यादा लोग लाइक करिएगा जिस इंगलीज की जो कि आपकी 30 मिनट से लेकर 25 मिनट होगी जिसमें आपका बेसी पोइट से लेकर के कंपूटीशन तक सब कुछ क्लियर किया झाएगा ठीक है तो दोस्तों में भी शेयर करिएगा बहुत-बहुत शुतृया हमारी कोशिस होगी कि जब्दी से जब्दी आपकी इसके बाद आप लोगों का सवाल होगा क्या हम ने पढ़ाएंगे जी बिल्कुल हम भी पढ़ाएंगे कुछ क्लास जो भी जैसे चलती थी और वो कुछ और भी क्लास पढ़ाएंगे जो की नहीं हो बाती थी ठीक है? तो बिल्कुल टेंशन मत लिजिएगा हम पढ़ाएंगे और वो भी पढ़ाएंगे इस क्लास को दोस्तों में भी सेयर करिएगा थैंक्यू आप सभी को